हाई एबरीबन वेलकम बेक टू माई चैनल माई नम इस आनेल और इलेक्टरोन जैस की इस यूडियो में बात करने वाले हैं कि हमारे अप्लिकेशन को फ्रेमलेस का मतलब क्या है देखो जो हमारी के अप्लिकेशन होती है उसके अंदर में कुछ चीज़े बाई डिफॉल्ट मिलती है उपर टाइटल के उपर जैसे कि आपको आइकन मिलेगा एक टाइटल के लिए कुछ टैक्स मिलेगा और यहां बें तीन कंट्रोल मिलेंगे तो हमारी लेट्स एक रिक्वार्में आप रहा हूँ कहीं भी ठीक है बट जब मैं यह फ्रेम यह टाइटल बार हटा धूँँगा यहां से तब हमारे पास इसको ड्राइग करने के लिए कुछ भी नहोंगा विए तो है नहीं तब हम इसको किस तरीके से ड्रेग कर सकते हैं यह चीज़ भी देखेंगे और उसके ड्रैगेबल और सोरी फ्रेमलेस कैसे बना सकते हैं बहुत ही इजी है आपको यहां लिखना है फ्रेम और इसको कर देना फॉल्स जैसे आप इसको फॉल्स करोगे और आप अपनी अपनी अप्लिकेशन को दुबारा चलाओगे तो यहां आपको दिख जाएगा यह थोड़ा ल बट देखो अब मैं इसको मूव नहीं कर वा पारा हूँ कहीं पर भी इवन यह सेलेक्स हो जा रहा है और जैसे की एक वेबसके में स्थीलर में नहीं होता है तो यह एक्ट्वियर की जैसे यहां पर जो आपकी सबसे पहले Windows प्रोपर्टी है इस के अनरा आपको लिखना है style और यहां पर लिखना है simply user select और user select लिखते ही आपको एक प्रोपर्टी एड़ करनी है basically जो है कि none अब क्या होगा जो आपका by default text है ये इसको मुझे refresh करना पड़ेगा ctrl r से इसको ctrl r करता हू बाद मैं select करने कोशिश करता हूं तो यह select नहीं हो रहा है तो एक problem तो resolve हो गई बट second problem अभी भी यह है कि इसको मूव किस तरीके से करवाँ मूव करवाने की लाप को क्या करना पड़ेगा just यहीं पर style के अंदर एक और property एड़ करनी है minus webkit आप इसको basically है वेपकिट भी कह सकते हो वेपकिट और यह होती है app reason और इसको कर सकते हो अब ड्रैग कि जब भी आप application के ऊपर कहीं पर ड्रैग करने कोशिश करोगे तो यह ड्रैग हो जाएगी इसके लिए आपको control R करना एक बरिफिर से और बाद में मैं इस text को उपर लेके जाता हूं और देखे हमारे application मूव हो हो गे तो नहीं होगा text के ऊपर ही होगा तो यह हमारी application अब ड्रैगबल भी हो गई बट इसके अंदर भी एक problem है वह मैं आपको दिखाता हूं let's say मैंने क्या करा एक यहां पर कुछ BR tag set करता हूं और यहां पर रेंज सेलेक्ट करता हूं रेंज ही क्यों सेलेक्ट कर रहा हू हो रही है because हमने text के ऊपर ऐसा लगा रखा है right so यह चीज सो ठीक नहीं है because जो रेंज सेलेक्टर है इसको तो आगे बीचे मूव होना चाहिए ना बाकि ठीक है टेक्स के ऊपर मारे application हो रही है तो यह तो रेंज सेलेक्टर के अंदर तो रेंज सेलेक्ट होनी चाहिए तो इ की जगा पी लिखना पड़ेगा आपको नो माइनस ड्रैग नो हाइफन ड्रैग भी गोल सकते हो और इसको कंट्रोल आर करोग एक बार फिर से और अब देखोगी यहाँ परफेक्टली काम कर रहा है और यहां से हमारी application मूव भी हो रही है तो इस तरीके से हम हमारी application को frameless ब बना सकते हैं और उसके जो बाइड डिफोल ड्रैग भी इस्यू में उनको भी रिजॉल कर सकते हैं तो थैंक्स वाचिंग दिस वीडियो कुछ कंफ्यूजन है तो मुझे पूछ सकते हो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बूलना बाइबाई टेक क्यार